हमारे साथ चंदन, आदित्य, तेजस भी मौजूद हैं, साथ ही विवेक से भी आ, कुछ काउंटर्स समझेंगे फंडामेंटल फ्रंट पे। पर चलिए शुरुआत करते हैं और चंदन, ओपनिंग के बाद बताइए कहाँ पे है आपकी नज़र? शानदार तेज़ी हो रही है और IT का पार्टिसिपेशन काफ़ी अच्छा है, तो कौन से सेक्टर पे है आपका ध्यान और साथ ही स्टॉक कॉल्स कहाँ पे है?
बिल्कुल, देखिए सबसे पहले तो मैं ध्यान रखूंगा IGL पे, और IGL सुबह का पिक रहा है और मेरे को लग रहा है कि इस काउंटर में आज दमखम दिखना चाहिए। डेरिवेटिव्स डेटा सेटअप की बात करें तो शुरुआती मिनटों में ही तीन चार परसेंट का ओपन इंटरेस्ट बिल्टअप हुआ है। टेक्निकल फ्रंट पे बात करें तो लगभग आप देखोगे साठ दिनों का कंसोलिडेशन ब्रेकआउट है और मल्टीपल टाइम पाँच सौ पचपन, पाँच सौ साठ के आसपास ही आके ब्रेकआउट देने में नाकाम अब रहा और अभी हाई टॉप हाई बॉटम के सीक्वेंस ही अब ब्रेकआउट के लिए तैयार हो रहा है। तो IGL सुबह रिकमेंड कर चुके हैं, उसको फॉलो अप ट्रेड रहेगा। अब आपका जो रिवाइज सपोर्ट रहेगा वो लगभग पाँच सौ चौपन के आसपास रहेगा। पाँच सौ अस्सी और पाँच सौ अट्ठासी के अब टारगेट यहाँ पे बने रहने चाहिए।
ठीक है, IGL यहाँ पर आपको रखनी है नज़र, अपने 52 वीक हाई के बेहद करीब है ये स्टॉक, 570 के आसपास इसका 52 वीक हाई है। आप देखिए 580 के टारगेट्स दे रहे हैं चंदन यहाँ पे और 554 का आपको यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाना है। तो ये स्टॉक में आपके लिए राय पर। चलिए अब आगे बढ़ेंगे और आदित्य अब आपसे समझना चाहेंगे, बताइए ओपनिंग के बाद कहाँ पे है आपकी नज़र?
का लेबोरेटरीज बहुत अच्छा लग रहा है मुझे चार्ट सेटअप पे, एक अच्छा सपोर्ट लिया था इसने अपने ट्वेंटी डी एम ए के पास, वहां से फिर एक वापस से बाउंस बैक देखने मिला।
आदित्य एक बार, एक बार नाम बताएंगे, क्या ये ipca Labs की बात कर रहे हैं?
इप्का लेबोरेटरीज, बिल्कुल सृष्टि, इप्का लैब।
ओके ठीक है,
तो करंट levels पे खरीदारी की सलाह रहेगी, नीचे में सपोर्ट लगाना है स्टॉप लॉस फोर्टीन सेवेंटी का, और ऊपर में पहला टारगेट यहाँ पे बनकर आएगा आपका फिफ्टीन एटी, और फिफ्टीन एटी के ऊपर निकलता है तो सिक्सटीन ट्वेंटी। तो फिफ्टीन एटी और सिक्सटीन ट्वेंटी दो टारगेट्स आएंगे, उसके लिए उसको ध्यान में रख के खरीदारी करनी चाहिए करंट levels पे, और स्टॉप लॉस हमको लगाना है फोर्टीन सेवेंटी।
इप्का लैब्स जो है यहाँ पे आप ट्रेड कर सकते हैं। फिलहाल तो देखिए स्टॉक जो है लगभग फ्लैट है, आ, पर इसमें आप ट्रेड ज़रूर कर सकते हैं। आदित्य के रेडार पे है ये स्टॉक। पर आदित्य, कल एक स्टॉक जो कि आप ट्रैक कर रहे थे वो था Chambal Fertilisers. मुझे ध्यान इसलिए भी है क्योंकि टेक्निकली काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा था और दो परसेंट की यहाँ पे तेज़ी है। कैसे देख रहे हैं आप आदित्य इसे और इससे जुड़ा कोई अपडेट?
बिल्कुल सृष्टि, एक फ्रेश ब्रेकआउट आ गया, हम एक्सपेक्ट कर रहे थे ये ब्रेकआउट आने के लिए, और ये ब्रेकआउट आने के बाद स्टॉक में एक फ्रेश बाइंग पैटर्न इमर्ज होकर आ रहा है। तो अगर आपने खरीदारी की थी कल के ट्रेडिंग सेशन पे तो बने रहे, ऊपर में टारगेट अब यहाँ पे फाइव सेवेंटी फाइव का आएगा सृष्टि, तो फाइव सेवेंटी फाइव के टारगेट्स के लिए बने रहे। अगर फ्रेश एंट्री लेनी है करंट लेवल्स पे भी फ्रेश एंट्री ले सकते हैं। स्टॉप लॉस लगाना है यहाँ पे फाइव ट्वेंटी का और फाइव सेवेंटी 580 के टारगेट्स के लिए फ्रेश बाइंग भी कर सकते हैं।
ठीक है, तो फ्रेश बाय भी अभी तक कर सकते हैं। 580 तक के टारगेट्स जो हैं आते हुए दिख सकते हैं। Chambal Fertilisers शानदार तेज़ी यहाँ पे दिख रही है। और देखिए कल हम गौरांग जी से भी ये समझने की कोशिश कर रहे थे कि अब मेटल काउंटर्स में तो तेज़ी हो गई, पर चाइना रीओपनिंग की थीम किससे जोड़े, कौन, कौन सा दूसरा सेक्टर रह सकता है, तो उनका कहना था कि एग्रो केमिकल्स और केमिकल काउंटर्स पर नज़र रखिए, शायद वहाँ पे एक अच्छा मोमेंटम आए और आ, ऐसे में कुछ एक काउंटर्स उस पर रिएक्ट भी कर रहे हैं, टेक्निकली भी पसंद आ रहे हैं। पर तेजस, अब आपसे समझना चाहेंगे, बताइए कौन से स्टॉक्स आपके रेडार पे हैं?
तो आज का जो मेरा पहला स्टॉक है वो बैंकिंग क्षेत्र से बैंकिंग banknifty में हमने एक अच्छी खासी गिरावट देख ली है और 52,800 और 53,000 के करीबन काफी अच्छा सपोर्ट है banknifty में। और मेरा जो टॉप पिक है बैंकिंग क्षेत्र से वो है Axis Bank limited. Axis Bank में अगर हम देखेंगे तो रिसेंटली एक अच्छी खासी गिरावट के अच्छी खासी रैली हुई थी, उसके बाद स्टॉक ने एक 38.2 फिबोनाची रिट्रेसमेंट लेवल के लेवल पे कल के सत्र में सपोर्ट लिया है। 20 दिन की जो मूविंग एवरेज है वहाँ से स्टॉक बाउंस कर रहा है। तो Axis Bank मुझे काफी अच्छा लग रहा है, चार्ट स्ट्रक्चर काफी स्ट्रांग है। तो Axis Bank में आप करंट भाव पे या डिप में खरीदारी कर सकते हैं। इसमें आपको स्टॉप लॉस लगाना है ग्यारह सौ पिचानवे का और इसमें लक्ष्य रहेगा बारह सौ पिचानवे और तेरह सौ चालीस का। और इसके अलावा जो दूसरा स्टॉक मुझे पसंद आ रहा है वो है UPL लिमिटेड। UPL का अगर चार्ट स्ट्रक्चर देखेंगे तो काफी स्ट्रांग है, stock higher top higher bottom के फॉर्मेशन बना रहा है। तो UPL में आप करंट भाव पे या डिप में खरीदारी कर सकते हैं। इसमें आपको स्टॉप लॉस लगाना है छह सौ दो रुपए का, पहला लक्ष्य रहेगा छह सौ तीस का और दूसरा लक्ष्य रहेगा छह सौ चालीस का।
लूपिन जो है आज एक रीबाउंड ज़रूर कर सकता है। देखिए फार्मा काउंटर्स कुछ दिनों पहले निफ्टी फार्मा भी ऑल टाइम हाई पे था, ऐसे में कुछ एक फार्मा काउंटर्स जो कि अब रीबाउंड करते हुए नजर आएँगे उन पर आप ध्यान दीजिए। लूपिन, UPL यहाँ पर आपको नज़र रखनी है, ये तेजस के रेडार पे है। साथ ही Axis Bank पे भी जो है उनकी राय आती हुई। आ, अब एक बार आपसे समझना चाहेंगे विवेक, देखिए अब श्राद्ध सीज़न ख़त्म हो रहा है और अब नए महीने की शुरुआत हुई तो है, पर अब त्योहारों का सीज़न भी आ रहा है। ऐसे में विवेक कई सारी जो सेगमेंट्स हैं उन पे कंज्यूमर्स थोड़ा ध्यान दे रहे हैं कि किस तरीके से ज्वेलरी बिकती है, कपड़ों की बिक्री कैसे होती है, ऑटोज़ की बिक्री पे क्या असर पड़ता है। तो इस थीम में आपको कोई ऐसा प्ले समझ आता है विवेक जहाँ पे एज एन इन्वेस्टर भी पैसे बन सकते हैं, जहाँ पे वैल्यूएशन कंफर्ट हो?
तो देखिए, मुझे ओवरऑल लगता है कि कंजम्पशन सेक्टर, मतलब कंजम्पशन बहुत ब्रॉड टर्म है, लेकिन आप अगर कंजम्पशन के अंदर देखो तो जो वाइट गुड्स है, पर्टिकुलरली कंपनीज लाइक समझ लो वर्लपूल है, आईएफबी ऑलरेडी बहुत अच्छा परफॉर्म कर चुका है, तो वैसी कंपनीज को आपको एडवांटेज देखने को मिलेगा, पहली चीज। दूसरी चीज, इस बार जो इंडिया में मानसून आया है वो one of the best monsoon है पिछले 11 साल का, ये मैंने डेटा पढ़ा था कहीं। तो अगर वैसा होता है तो जो पेंट सेक्टर है अभी तक इतना परफॉर्म नहीं किया, in fact Asian Paints type of companies तो अंडर परफॉर्म ही करी, करी है अभी तक, तो वो, वो साइड ऑफ बिजनेस भी हो सकता है कि आगे चल के आपको अच्छा करते हुए दिखे। आ, तो ये दो sector top of the mind में ध्यान आते हैं। और ओवरऑल नेक्स्ट तीसरा सेक्टर रहेगा ऑटोमोबाइल, जहाँ पे टू व्हीलर स्टॉक्स कल हीरो और बजाज गिरे थे, इनफैक्ट हीरो काफी गिरा था, तो हो सकता है कि ऐसे स्टॉक्स आपको परफॉर्म करते हुए आगे चल के दिखे। तो ओवरऑल बाकी जो सेक्टर्स हैं वहाँ पे वैल्यूएशंस कंफर्ट डेफिनेटली नहीं है। टेक्सटाइल अभी भी अपने प्रॉब्लम से जूझ रहा है, तो उधर क्या इमीडिएटली बाउंस बैक आएगा क्या, ये डाउट है। तो ये तीन सेक्टर पे आपको नजर रखनी चाहिए। मुझे लगता है कि ओवरऑल कंजम्पशन थीम अच्छा करेगा। और जो, जो फूड डिलीवरी कंपनीज वगैरह है, अभी तक तो एक ही है बाजार में, लेकिन हाँ और भी आ रही है आईपीओ के साथ, तो वो कंपनीज भी आगे चल के आपको बेनिफिट करने वाली है, क्योंकि वो भी ऑलरेडी टायर टू और टायर थ्री सिटीज में घुस चुके हैं।
हम्म, ठीक है। कि बढ़त आनी थी ना, वो एक राउंड का हाथ बदला जिसे कहते हैं, वो काफ़ी हद तक होता हुआ दिख रहा है। वो मैं सिर्फ लेवल से नहीं बता रहा, वो मैं लेवल्स के अटकने से बता रहा हूँ कि अटक के कहाँ पे हम। जैसे आप निफ्टी का लेवल आज चेक करो, निफ्टी का आज खुला कितने पे, पच्चीस हज़ार सात सौ अट्ठासी पे, और उसका हाई लगा पच्चीस हज़ार नौ सौ सात पे, यानी कि ये छब्बीस हज़ार की टेरिटरी तक भी नहीं पहुंच पाया और उससे पहले रुक गया। इसका मतलब ऊपर पे सेलिंग हुई है फिर से, या सेलिंग हुई है या पार्टिसिपेशन ही नहीं आ रहा, जैसा मर्जी आप कहें। तो आप ये बात पक्का मान लीजिएगा कि छब्बीस हज़ार एक जंक्शन की तरह है, यहाँ पे कुछ लोग उतरेंगे, कुछ लोग चढ़ेंगे। चढ़ने वाले कितने लोग हैं और उतरने वाले कितने लोग हैं, ये मैटर करेगा कि छब्बीस हज़ार के आप ऊपर जाएंगे या छब्बीस हज़ार के नीचे जाएंगे। लेकिन एक जंक्शन के तौर पर छब्बीस हज़ार अब बनेगा, ये आज की ओपनिंग से और आज के ट्रेड से क्लियर हो रहा है।